प्रिय भक्तों, जय श्री राम। आज हम सुनाएंगे भक्तमाल कल्याण से गीताप्रेस गोरखपुर से प्रकाशित भक्तों की सच सच्ची कथा में भक्त लोचन दास की कथा। भक्तों, ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपने बच्चों को सुनवाएं और सभी लोगों को शेयर करें ताकि सभी लोगों के हृदय में भगवान की भक्ति आए। ये कथा बंगाल के बर्धमान जिले में कोग्राम नामक स्थान भक्तवर श्री लोचन दास की जन्मभूमि था। घर संपन्न था। लोचन दास अपने माता पिता की एकमात्र संतान थे और उनका ननिहाल भी उसी गांव में होने के कारण वृद्ध नाना नानी भी उनको बहुत ही प्यार करते थे। इस दुलार प्यार के कारण लोचन दास का बाल जीवन प्राय हंसने खेलने में ही बीता। उन्हें विशेष पढ़ने लिखने का अवसर नहीं मिला। घर में संपन्न होने और माता पिता तथा नाना नानी के परम स्नेह से सदा पले होने पर भी लोचन दास का मन किसी पूर्व संस्कारवश विषयों में नहीं लगता था। वे खेलने में ही मिट्टी के महल बनाते और उन्हें फिर बिगाड़ कर कहते, देखो भाई, ये संसार भी ऐसा ही है, आज है कल नहीं। उनके अंदर पूर्व जन्म के संस्कार होंगे जो उनके बचपन में हृदय से भक्ति थी। जबकि लोचन दास इकलौते पुत्र थे, चाहे तो आजकल के बच्चों की तरह बिगड़ सकते थे, लेकिन उन पर प्रभु की बहुत ही अपार कृपा थी। लोचन दास के बहुत मना करने पर भी उनके माता पिता ने उनका विवाह ग्यारह वर्ष की अवस्था में ही कर दिया। इनकी स्त्री वास्तव में लक्ष्मी के समान रूप और गुणों से संपन्न थी, परंतु लोचन दास का मन इधर नहीं फिरा, जिधर लगा था वहीं लगा रहा। श्रीखंड नामक स्थान में श्री चैतन्य महाप्रभु के भक्त पंडित प्रवर नरहरि जी महाराज निवास करते थे। वे जैसे प्रेमी भक्त थे, वैसे ही सर्व शास्त्रों के ज्ञाता विद्वान भी थे। श्री लोचन दास भी श्रीखंड जाकर श्री नरहरि जी के सत्संग का लाभ उठाने लगे। ये उन्होंने दीक्षा लेकर उनके शिष्य हो गए। इनका वैराग श्री कृष्ण अनुराग के रूप में बदल गया। संसार की रही सही आसक्ति भी इनके हृदय से नष्ट हो गई। वे भगवान के प्रेम में निमग्न होकर माता पिता, पत्नी, गांव, घर, नगर सभी भूल गए। इनके माता पिता को भी ये जानकर आनंद हुआ कि लड़का श्री नरहरि जैसे सुयोग्य पंडित का शिष्य बना है, क्योंकि नरहरि पंडित जी बहुत ही विद्वान थे। परंतु लोचन दास जी की पत्नी के पूर्ण युवती हो जाने पर घर के लोग उन्हें अपने घर में लाना चाहते थे, यानी उनका गौना करना चाहते थे। उनकी स्त्री इनके वियोग में दिन रात आंसू बहाया करती थी। इनके पिता कमलाकर जी ने सब हाल नरहरि जी को सुनाया और उनकी विशेष आज्ञा से फिर लोचन दास अपनी पत्नी को लाने आमोदपुर ग्राम में अपनी ससुराल गए। लोचन दास गुरु आज्ञा से ससुराल पहुँचे, किंतु ग्राम में भूल जाने के कारण उन्हें अपनी ससुराल का घर याद नहीं था। विधाता का विधान भी कुछ ऐसा ही था। गांव में घुसती हुई ही उन्हें एक बहुत ही सुंदर युवती मिली। उन्होंने बड़े ही विनीत भाव से उससे पूछा, माताजी अमुक का घर कहाँ है? किस रास्ते से होकर जाने से वहाँ मैं पहुँच चुका सकूँगा? युवती तो उनको एक बार देखा और उंगली के इशारे से रास्ता दिखा करके नीचा मुख करके अपनी राह चली गई। लोचन दास ससुराल पहुँचे। स्वागत सत्कार, कुशल प्रश्न, स्नान भोजन के पश्चात ये जब अपनी पत्नी से मिले तब ये जानकर अत्यंत भयभीत हो गए कि जिसे उन्होंने माता जी कहकर संबोधित किया वह तो इनकी पत्नी थी, क्योंकि हर क्योंकि पुरुष हर दूसरी स्त्री में अपनी माता या बहन का ही रूप देखता है। पति के मुख से माता जी का शब्द आते ही वह तरुणी भी कांप गई। वो भी पहचान गई कि अरे रास्ता तो मैंने इन्हें बताया था। युवती विषाद के आवेग में साड़ी के आंचे आंचल से आंखें पोंछकर दूर हट गई। लोचन दास भी सब समझ गए। इनके मुख से एक शब्द भी निकलना कठिन हो गया। समय की गति बलवान है। रात भर पति पत्नी दोनों आंसू बहाते रहे। भक्तों, कितनी सच्ची कथा है। उस पहले के समय में कितने लोग अपनी बात के धनी होते थे। धर्मवीरू लोचन दास ने अपनी पत्नी को समझाया। उसने भी गदगद कंठ से यही कहा, स्वामीन, मेरे मैं मेरे तो ईश्वर आराध्य आप ही हैं। आपको छोड़कर मैं दूसरे किसी ईश्वर को नहीं जानती। मैं भोग की भूखी नहीं हूँ। मुझे आपका शरीर नहीं चाहिए। मैं ये भी नहीं चाहती कि आपने जिसको एक बार माँ कह दिया हो उसके साथ पत्नी का सब व्यवहार करके आप धर्म पथ से अलग हो जाएं। किंतु प्रभु प्रभु पतिदेव, मुझे आप अपनी सेवा का अधिकार तो दे ही सकते हैं, उससे मुझे आप अलग मत कीजिए। पवित्र शील व्रत को धारण कर दोनों पति पत्नी परमात्मा के मार्ग पर चलने लगे। माता पिता की मृत्यु के पश्चात लोचन दास अपनी सारी धन दौलत गरीबों को बांट करके ग्राम के बाहर एक पर्णकुटी बनाकर सती पत्नी के साथ भजन करने लगे। दोनों पति पत्नी भगवत प्रेम में मस्त रहते थे। अब उन्हें संसारिक कार्यों से कोई मतलब नहीं था। अब वो इतना ही कार्य करते जिससे उनका पेट भर जाए और दिन भर भगवान का भजन हो। लोचन दास जी का श्री चैतन्य महाप्रभु के चरणों में प्रगाढ़ प्रेम था। इन्होंने चैतन्य मंगल नामक महाकाव्य की रचना भी की। लोचन दास चैतन्य मंगल का गान करते और सती पत्नी पास बैठी एकाग्र मन से हसर के आंसू बहाती हुई सुनती। इस प्रकार युवती पत्नी लोचन दास जी की साधन संगिनी बन गई। लोचन दास जी के दुर्लभ सार, वस्तु तत्वसार, आनंद लतिका, प्रार्थना, चैतन्य प्रेम विलास, देह निरूपण और राग लहरी नामक सात ग्रंथ बहुत प्रसिद्ध हैं प्रसिद्ध हैं। उनका सारा जीवन भजन कीर्तन और ग्रंथ निर्माण में ही बीता। अब हम आपको भक्तवाणी सुनाते हैं। कुंती जी कहती हैं, श्री कृष्ण जैसे गंगा की अखंड धारा समुद्र में गिरती रहती है, वैसी मेरी बुद्धि किसी दूसरे ओर न जाकर आपसे ही निरंतर प्रेम करती रहे। हर कल्याण में कहानी के बीच बीच में भक्तवाणी दी जाती है, इसीलिए कुंती माता की वाणी हमने आपको सुनवाई। भक्तों, इन कथाओं से हमको ये शिक्षा मिलती है कि हमें अपना जीवन भगवानमय बनाना चाहिए। आजकल लोग झूठ बोलते हैं, पल पल में बात बदल देते हैं, तो उससे ये शिक्षा मिलती है कि अगर हम सच्चे हैं और हम अपनी बात पे कायम रहते हैं तो हमें भगवान की भक्ति और उनके दर्शन ज़रूर प्राप्त होते हैं, हमें भगवत कृपा ज़रूर प्राप्त होती है। जैसे लोचन दास जी को प्राप्त हुई, इसी तरह से हम सबको भगवत कृपा प्राप्त हो सकती है। बोलिए भक्तों जय श्री राम, बोलिए भक्तों जय श्री कृष्णा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्णाय वासुदेवाय हरे पर।